आसाण मास की पुर्णेमा को हर साल गुरु पुर्णेमा के रूप में मनाया जाता है। हिंदू धर्ब में गुरु पुर्णेमा का विशेश महत्व है। इस दिन लोग अपने गुरुओं की पूचा करते हैं, उनसे आशिरवात लेते हैं। इस साल गुरु पॉर्णेमा 5 जुलाई को मनाय ज़ा रही है 5 जुलाई को साल 2020 का तीसरा चंदक्रहण भी लगने वाला है हालाकि जबार लगने वाला चंदक्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा जिस वज़ह से ना ही देश में सूतक लगेगा और ना ही गुरु पूर्णेमा पर इसका कोई प्रभाव पड़ेगा आपको बता दें कि इससे पहले साल 2018 और साल 2019 में भी गुरु पूर्णेमा के दिन ही चंद ग्रहन लग चुका है साल 2018 में 27 जुलाई को गुरु पूर्णेमा पर चंद ग्रहन लग रहा था इसके बास साल 2019 में भी 16 जुलाई को गुरुपोनेमा के दिन चंद ग्रहन लगा था बता दे कि इस साल गुरुपोनेमा का शुब्मूरत एक दिन पहले यानि कि आज 4 जुलाई को है जो कि सुबे 11 बचकर 33 मिनट से था और आपको बता दे कि ये 5 जुलाई सुबा 10 बचकर 13 मिनट तक रहेगा आपको बता दे कि चंद ग्रहन का समय पांच जुलाई सुबा 8 बचकर 37 मिनट से सुबा 11 बचकर 22 मिनट तक है इस बज़ा से ये चंद ग्रहन भारत में नहीं दिखाई देगा इस वीडियो में फिलाल इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना ना भूलें